Hello everyone, hope you are all doing well. Welcome और welcome back to my channel. तो स्टूडेंट्स, class 10th english का भोली चैप्टर है, तो आज हम इसके लॉन्ग क्वेश्चन को कवर करने वाले हैं और ये जो क्वेश्चन है एग्ज़ाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इम्पोर्टेंट है। तो स्टार्ट करते हैं स्टूडेंट हम अपने क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन है, What kind of treatment does Bholi get from her parents? की जो भोली के पेरेंट्स थे तो भोली के साथ उनका क्या व्यवहार था, वो किस तरीके का व्यवहार करते थे भोली के साथ, इस पर कमेंट कीजिए। तो आंसर होगा कि भोली का जो नाम था वो सुलेखा था। तो Sulekha was the fourth and youngest daughter of Nambardar Ramlal. की जो भोली थी वो नंबरदार रामलाल की चौथे नंबर की बेटी थी और उसके पिता का गांव में काफ़ी रसूख था। At birth Bholi was quite fair and pretty. जब भोली का जन्म हुआ था तो वो बहुत ही ज़्यादा सुंदर थी और खूबसूरत भी थी, गोरी थी। When she was just ten months old she fell off the cot. और जब वो केवल और केवल दस महीने की थी तभी वो चारपाई से नीचे गिर गई थी। Perhaps she damaged a part of her brain. और इसी वजह से क्या हुआ कि उसके सिर का जो एक हिस्सा था, उसके ब्रेन का जो एक हिस्सा था वो क्षतिग्रस्त हो गया था। शायद उसके सिर में चोट लगी, पेरेंट्स ने ध्यान नहीं दिया, लेकिन धीरे-धीरे वक्त के साथ जो उसकी चोट थी वो दिमागी चोट के रूप में सामने आई। तो बचपन में जब वो पैदा हुई थी तो वो बहुत ही सुंदर थी, फेयर थी, लेकिन दस महीने बाद से ही जैसे उस पर बुरा वक्त शुरू हो गया। और जब वो दो साल की हुई तो चेचक ने उस पर अटैक कर दिया और इसकी वजह से उसकी जो बॉडी थी वो डिसफिगर्ड हो गई, यानी कि वो बदसूरत हो गई। She had deep black pock marks all over her body. उसकी पूरी बॉडी पर चेचक के काले काले मार्क्स हो गए थे जो कि कभी भी जाने वाले नहीं थे। उसका फेस भी जो था वो चेचक के धागों से भर चुका था। All the other daughters of Ramlal were good looking and healthy. Ramlal की जो दूसरी बेटियां थी वो सभी बहुत सुंदर दिखती थी और बहुत ही स्वस्थ थी। Bholi's parents were worried as Bholi had neither good looks और इंटेलिजेंट। अब भोली के जो पेरेंट्स थे वो भोली को लेकर बहुत चिंतित रहते थे क्योंकि भोली ना तो बहुत ज़्यादा खूबसूरत थी और ना ही वो इंटेलिजेंट थी, क्योंकि एक तो वो बदसूरत हो चुकी थी और दूसरे वो दिमागी तौर पर भी कमज़ोर थी, बीमार थी। तो इसी वजह से वो दिमागी तौर पर भी कमज़ोर रह गई और सुंदर भी नहीं थी, तो इसी वजह से उसके पेरेंट्स उसकी बहुत चिंता करते थे। The parents had no problem in marrying the other girls. उसके माँ बाप को दूसरी लड़कियों की शादी करने में कोई भी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा।
They thought that no one would have marry such a girl. अब वो भोली के लिए ऐसा सोचते थे कि कोई भी इंसान भोली जैसी लड़की के साथ शादी करना नहीं चाहेगा। Bholi's parents considered her a backward child. अब भोली के जो पेरेंट्स थे वो हमेशा ही उसे एक पिछड़ी हुई लड़की या उपेक्षित लड़की के रूप में कंसीडर करते थे। Her stammering made children laugh. और उसके साथ साथ वो थोड़ी सी हकलाती भी थी, जिसकी वजह से दूसरे बच्चे हमेशा उसका मजाक उड़ाया करते थे। Bholi was sent to school. अब भोली को जब स्कूल भेजा गया, it was not because her parents wanted to give her a good education. जब उसे स्कूल भेजा गया तो इसलिए स्कूल उसे नहीं भेजा गया कि उसके पेरेंट्स चाहते थे कि वो एक अच्छी शिक्षा प्राप्त कर सके। Actually, being a Nambardar, he couldn't disobey the Tehsildar who asked him to send his daughter to school. असल में वो गांव के नंबरदार थे, एक रसूख रखते थे और वो किसी भी कीमत पर जो तहसीलदार थे उनकी आज्ञा का उल्लंघन नहीं कर सकते थे, क्योंकि तहसीलदार जब उनके गांव आए तो उन्होंने लड़कियों के लिए एक स्कूल वहाँ पर खुलवाया और उन्होंने रामलाल को कहा था कि तुम सबसे पहले अपनी बेटी को स्कूल भेजो ताकि दूसरे गांव वाले अपनी बेटियों को स्कूल भेजने के लिए प्रोत्साहित हो सकें। तो इसी वजह से नंबरदार होने के नाते वो तहसीलदार की आज्ञा का उल्लंघन नहीं कर सका और इसी वजह से उसने भोली को स्कूल भेजा। तो इसलिए स्कूल भोली को नहीं भेजा गया कि वो अच्छी शिक्षा प्राप्त करे, बल्कि तहसीलदार के ऑर्डर का, आदेश का पालन करने के लिए उसको स्कूल भेज दिया गया। Her parents always neglected her and she was a burden for them. उसके पेरेंट्स हमेशा ही उसे नेग्लेक्ट किया करते थे और वो अपने माँ बाप के ऊपर हमेशा से ही एक बोझ की तरह थी। When she grew up the parents received a marriage proposal for her from Bishambar. और जब वो बड़ी हो गई तो उसके पेरेंट्स को एक शादी का प्रपोजल मिला किसकी तरफ से? बिशंबर नाम के एक व्यक्ति की तरफ से। He was a lame old widower with grown up children. अब वो थोड़ा लंगड़ाता था, लंगड़ा था, उसके साथ साथ वो बूढ़ा था, उसकी पहली पत्नी की मृत्यु हो चुकी थी और उसके साथ ही वो बहुत जवान जवान बच्चों का भी पिता था। Her parents were happy to get the proposal. अब उसके पेरेंट्स इस प्रपोजल को पाकर बहुत ज़्यादा खुश थे, क्योंकि उन्हें तो ऐसा लगता था कि भोली से शायद कोई भी शादी नहीं करेगा, लेकिन ये जब प्रपोजल उन्हें मिला तो उन्हें लगा कि जैसे उन्हें बहुत कुछ मिल गया, क्योंकि बिशंबर जो था वो एक धनी व्यक्ति था और उनको ये लगता था कि भोली की तो जैसे किस्मत ही खुल गई बिशंबर जैसे व्यक्ति से विवाह करने के बाद। She was like a harmless dumb cow who didn't know how to express herself properly. अब वो केवल और केवल एक ऐसी डम्ब काउ की तरह थी कि जो अपने आप को एक्सप्रेस करना भी नहीं सही तरीके से जानती थी, और इस तरीके का जो ट्रीटमेंट था वो भोली के साथ किया जाता था। और भोली के साथ जो ट्रीटमेंट उसके पेरेंट्स करते थे तो ये बिल्कुल भी सही नहीं था।
तो स्टूडेंट, उम्मीद है ये आंसर आपको बहुत अच्छे से क्लियर हुआ होगा। वीडियो को लाइक, कमेंट, शेयर जरूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस कीजिए, ऑल पर हिट कीजिए ताकि आने वाला हर वैल्यूबल वीडियो आप तक पहुंचे। मिलते हैं हम आपसे अपने नेक्स्ट वीडियो में। Till then keep watching, stay connected. Thank you.